Hello guys, welcome to this platform eLearnam. GATE life sciences के Chemistry पोर्शन को बहुत ही ज्यादा आसान और स्कोरिंग बनाने के लिए मैं आया हूं आपका Chemistry एजुकेटर Sounak Sinhababu. ये कुछ बातें हैं मेरे बारे में और मैं इन अ नटशेल आपको टू द पॉइंट चीजें बताऊंगा और हम मिलके सीखेंगे Chemistry के इस सब्जेक्ट को और GATE XL के प्रिपरेशन को हर स्टेप पे और भी ज्यादा स्ट्रांग बनाते चलेंगे। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को, लेट्स स्टार्ट। चलिए अब हमें इलेक्ट्रॉन्स भरने हैं, ऑर्बिटल्स तो देख लिया हमने, सब कुछ क्वांटम नंबर्स देख लिया। अब हम इलेक्ट्रॉन्स को कैसे फिल करेंगे उसके कुछ रूल्स देखेंगे जो कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। तो, अ, यहाँ पे क्या है, सबसे पहले देखेंगे ऑफबाउ प्रिंसिपल के बारे में। ऑफबाउ प्रिंसिपल क्या बताता है? कभी भी एटम्स के केस में हम जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं ये ऑक्यूपाई करते हैं अवेलेबल ऑर्बिटल्स को कभी भी लोएस्ट एनर्जी में, मतलब लो टू हाई, सीधा सा बात है। ऑफबाउ बेसिकली एक जर्मन टर्म है जिसका मतलब है बिल्डिंग अप या फिर स्टैकिंग, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन्स को एटम में जब भी हम स्पेसिफिक शेल्स में भर देते हैं, स्पेसिफिक सबशेल्स में भर देते हैं, वहां से हमें उसका इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मिलता है, राइट। तो ये जो सीक्वेंस है जिसमें इलेक्ट-, अ, मतलब हम एनर्जी लेवल्स को फिल करते हैं, ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे हम कुछ नहीं, one S, two S, three S करके ऐसे लिख देंगे, फिर two P, three P, four P, five P, six P, three D, four D. आपको समझ में आ रहा है किस तरीके से एक के नीचे एक आप स्टेप के फॉर्म में लिख दोगे। अब यहां से ऐसे जाओ, वापस इधर से उठो, ऐसे जाओ, आपको लाइंस ऐसे काटते चलने हैं, ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे। पता चल रहा है? अब ये क्या दिखा रहा है पता है आपको? One S, two S, two P, three S, three P, four S, three D, four P, five S, five D, five P, six S. ये क्या है? दिस इज नथिंग बट, इस तरीके से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि किस ऑर्बिटल्स को एनर्जेटिकली कौन सा लो है, और उसके बाद हम low to high energy successively electrons को फिल करते जाएंगे। तो ये ऑफबाउ प्रिंसिपल आपको बताता है कि कौन सा सबशेल, मतलब किस वाले में पहले भरना है और किस में बाद में भरना है, ठीक है। अब यही जो चीज है ऑफबाउ कर रहा है, मैं बोल रहा हूं कि आपको ये भी क्यों करना है। इससे भी एक सिंपलर रूल है जो कि मैं पर्सनली फॉलो करता हूं, that is N plus L rule. ये क्या है कि, अ, इसमें ये जो एनर्जी सीक्वेंस आपका अभी मिला ना, तो उसको आप एन प्लस एल रूल के वैल्यू मतलब बेसिस पे भी बता सकते हो। जैसे अगर आपका एन प्लस एल, एन आपको पता है, एल आपको पता है, दोनों क्वांटम नंबर्स प्रिंसिपल और एजिमुथल, ठीक है, इन दोनों को आप ऐड करोगे तो एन प्लस एल वैल्यू जिसका स्मॉलर होगा उसका एनर्जी भी स्मॉलर होगा। ये बेसिकली एनर्जी को रिप्रेजेंट कर रहा है। अगर, अ, दो सबशेल के लिए हम देखेंगे N plus L value same है तो क्या होगा, तब हम कैसे डिसाइड करेंगे? हो सकता है ना कि कभी सेम आ जाए, जैसे आप थ्री डी के लिए फाइंड करोगे एन प्लस एल क्या हो जाएगा, एन यहाँ पे थ्री, एल यहाँ पे टू, वैल्यू आ रहा है फाइव। फोर पी के लिए भी आ रहा है एन प्लस एल फाइव। अब आप कैसे डिसाइड करोगे कौन सा पहले भरेगा? तो यहां पे आप देखोगे कि किसका एन ज्यादा है, जिसका एन ज्यादा होगा उसका, जिसका एन हायर वैल्यू का होगा उसका एनर्जी भी हायर होगा, तो थ्री डी पहले भरेगा, फोर पी बाद में भरेगा। क्लियर? चलिए अब हमें क्या पता चला कि 4p का जो एनर्जी है वो हायर होगा 3d से। क्यों? क्योंकि n का वैल्यू ज्यादा है। अब अगर हम कंपेयर करना चाहते हैं n प्लस एल रूल के हिसाब से 5p, 4s, 4d, 3d, 4f, 6s, अलग अलग एनर्जी लेवल्स है, इनके लिए हमें फाइंड करना है n प्लस एल वैल्यू के हिसाब से। कुछ नहीं, आप डायरेक्टली देखोगे 5p के लिए वैल्यू आ रहा है 6, 4s के लिए 4, 4d के लिए 6, 3d के लिए 5, 4f के लिए 7, 6s के लिए 6। इस तरीके से आपने n प्लस एल कैलकुलेट कर लिया। अब क्या है, आप लोअर टू हायर इसको अरेंज कर दो, और लोअर टू हायर भी कैसे, अगर यहाँ पे सेम वैल्यू हो रहा है, जैसे 4d और 5p का वैल्यू सेम है, लेकिन 4d का n छोटा है ना, इसका n बड़ा है, यानी ये एनर्जी के, एनर्जी के टर्म्स में हायर होगा, ये लोअर होगा। इसी तरीके से आपका ऑर्डर मिलता है 4f हाईएस्ट, फिर 6s, 5p, 4d, 3d। सही है। N प्लस एल रूल बहुत ईजी है, आपको ऑबो प्रिंसिपल का वो जो चार्ट है वो आपको बार बार बनाने की जरूरत नहीं है। डायरेक्टली किसी भी ऑर्बिटल के लिए आप एन प्लस एल कैलकुलेट कर लोगे, आपको पता चल जाएगा कि कौन सा एनर्जेटिकली हायर है, कौन सा लोअर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं पाउलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल पे। ये एक और रूल है। इसमें क्या है कि तीन क्वांटम नंबर्स जो होते हैं एन, एल और एम, ये बेसिकली ऑर्बिटल को डिफाइन करते हैं, ठीक है। और हमें फिर पता है कि हर ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन्स भरे जा सकते हैं जिसमें उन दोनों का ऑपोजिट स्पिन हो। तो इसको डिफाइन करने के लिए हमारे पास एक स्पिन क्वांटम नंबर आ जाता है। तो ये जो चारों क्वांटम नंबर्स हैं ये सारे मिला के किसी भी इलेक्ट्रॉन के एनर्जी को, बेसिकली इलेक्ट्रॉन का एड्रेस को बताता है, ठीक है, एटम में। तो पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल का स्टेटमेंट क्या है, वो ये है कि एक एटम में, in an atom no two electrons, किसी भी दो इलेक्ट्रॉन्स में सेम वैल्यू नहीं हो सकता। किसका? All the four quantum numbers का। चारों के चारों क्वांटम नंबर्स किसी भी दो इलेक्ट्रॉन्स के बराबर नहीं हो सकते। एक ना एक क्वांटम नंबर तो अलग होगा ही होगा। अगर सेम ऑर्बिटल में भी है ना तो उनका क्या अलग होगा, स्पिन क्वांटम नंबर अलग होगा, एक होगा प्लस हाफ, एक होगा माइनस हाफ, ठीक है। तो, uh, no two electrons in an atom can have the same values of all the four quantum numbers, or an orbital in a subshell can accommodate a maximum of two electrons of opposite spin. ठीक है, तो अगर हम देखना चाहें कि, uh, सेकंड वाले के लिए देखते हैं कि n आपका 2 है, पॉसिबल L के वैल्यूज क्या है, 0 है, 1 है। यहाँ पे पॉसिबल m के वैल्यूज क्या है, ये 0 प्लस 1 0 माइनस 1। फिर पॉसिबल नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स क्या है, इसमें 1 है और इसमें 3 है। पॉसिबल नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स कितने हैं टोटल, टोटल कितने हो गए 4। अब मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स कितने हो सकते हैं, 8। तो बेसिकली अगर आपके किसी भी इलेक्ट्रॉन्स को आप देख लो, उसका सारा क्वांटम नंबर कभी सेम नहीं होगा। आप खुद वर्कआउट कीजिए, एक बार उसको ट्राई कीजिए, ठीक है। तो खुद से एक बार इसको वर्कआउट करके ट्राई कीजिए। नेक्स्ट हम आगे बढ़ जाते हैं Hund's rule of maximum multiplicity. क्या बताना चाहता है इस रूल में, ये बताना चाहता है कि डीजनरेट ऑर्बिटल्स जो होते हैं, जिन ऑर्बिटल्स के एनर्जी सेम होते हैं, उनको कैसे फिल किया जाता है, one electron each having the same spin and then only pairing of electrons will take place. पहले आप एक एक करके भरोगे, उसके बाद ही आप पेयरिंग करवाओगे। Alternatively the filling up of electron in the degenerate orbitals will take place in such a way that multiplicity value will be maximum.
तो m यानी multiplicity is what, two S plus one, इस चीज को बोलते हैं स्पिन मल्टीप्लिसिटी। और s क्या है? S is the total spin value of all electrons in the degenerate orbitals. Degenerate मतलब of the same energy, of equal energy, ठीक है। तो अब अगर आप देखना चाहोगे कि, अ, जैसे एग्जांपल है यहाँ पे नाइट्रोजन एटम के लिए, इलेक्ट्रॉनिक डिस्ट्रीब्यूशन अलग-अलग पॉसिबिलिटीज यहाँ पे शो किए हुए हैं, कौन सा करेक्ट है कौन सा रॉन्ग है, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, इसमें से कौन सा रिप्रेजेंटेशन रॉन्ग है। तो आप सबसे पहले क्या करोगे, तीन इलेक्ट्रॉन्स को भरोगे, राइट, तीन इलेक्ट्रॉन्स को भरोगे। अब देखिए ये भी पॉसिबल है, ये भी पॉसिबल है, प्लस हाफ माइनस हाफ दोनों स्पिन पॉसिबल है, लेकिन एक कंटिन्यूअस स्पिन में होना चाहिए, ऐसा नहीं कि स्पिन आप गड़बड़ा रहे हो, ये गलत है। और यहाँ पे भी अगर आप देख रहे हो कि पहले पेयरिंग करा दिया उसके बाद ये कर दिया, ये भी गलत है, ठीक है। तो ये आपको करेक्ट रिप्रेजेंटेशन बताता है किस तरीके से भरा जाता है, ठीक है। तो फाइनली इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे बहुत सारे एलिमेंट्स का यहाँ पे मैंने डाल दिया है, बट आपको ऑलरेडी पता होगा और आप इस तरीके से लिख भी पाओगे। जैसे आपको सोडियम का दे दिया तो सोडियम अगर आपके पास इलेवन है, Na है इलेवन, तो आप क्या करोगे, one S two, two S two, two P six, three S one, इस तरीके से आप कैलकुलेट करोगे। प्रैक्टिस बहुत ज्यादा करना पड़ेगा आपको, खुद से करना पड़ेगा, that is very important, तभी आप किसी भी क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पाओगे, ठीक है। तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर के लिए सब्सिडरी क्वांटम नंबर ये सब हमने देखा हुआ है, ये एक समरी चार्ट है, आप इसको देख सकते हो। देखिए ये यही बात है कि किसी भी दो इलेक्ट्रॉन्स का क्वांटम नंबर सेम नहीं होगा। यहाँ पे आप रैंडम उठा के देख लो, सबका, किसी भी दो इलेक्ट्रॉन्स का क्वांटम नंबर चारों के चारों सेम नहीं होंगे, ठीक है, तीन सेम हो सकते हैं लेकिन एक तो डिफर कर जाएगा पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल के हिसाब से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं फाइनली, क्यों हाफ फिल्ड ऑर्बिटल्स और फुल फिल्ड, जो हाफ फिल्ड और फुल फिल्ड शेल्स हैं ये क्यों स्टेबल होते हैं। तो पहली बात आपको ये तो ध्यान में रखना ही होगा कि जब कभी भी आपको हाफ फिल्ड ऑर्बिटल मतलब हाफ फिल्ड स्टेबिलिटी दिखेगा या फुल फिल्ड कभी भी दिखेगा तो आप उसको एक्सेप्शनली स्टेबल मानोगे। क्या है इसका रीजन, क्या क्या है? तो बहुत सारे ये इन केसेस में क्या हो रहा है, जो भी यहाँ पे केसेस शो किए गए हैं ये क्या है, ये सारे ऑफबाउ प्रिंसिपल को वायलेट करते हैं, ठीक है, क्योंकि कोई एक लोअर एनर्जी ऑर्बिटल पहले भर जाता है। ऐसा क्यों? क्योंकि जो हाफ फिल्ड या फुल्ली फिल्ड कॉन्फ़िगरेशंस हैं और किसी भी सबशेल के या ऑर्बिटल के बहुत ज्यादा स्टेबल होता है। क्यों होता है ये, ऐसा क्यों होता है, इसका रीजन क्या है? रीजन है सिमेट्री, ठीक है। सिमेट्री की वजह से स्टेबिलिटी बढ़ता है। बहुत सिमेट्रिकल अगर ऑर्गेनाइजेशन है, हाफ फिल्ड और फुल फिल्ड बहुत ही सिमेट्रिकल आपका ऑर्गेनाइजेशन होता है, इसीलिए ये स्टेबल होता है। दूसरा ये है कि जो एक्सचेंज एनर्जी है, एक्सचेंज एनर्जी बहुत ज्यादा होता है हाफ फिल्ड और फुल फिल्ड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के लिए। जैसे अगर हम यहाँ पे अगर आप देखें कि पॉसिबल एक्सचेंज पोजीशंस अगर हम देखें, ये देखिए यहाँ से यहाँ जाना, यहाँ से यहाँ जाना, यहाँ से यहाँ जाना, अलग अलग आपको यहाँ पे वैल्यूज मिल रहे हैं, तो एक्सचेंज एनर्जी बहुत ज्यादा हाई होता है, इसीलिए ये जो कॉन्फ़िगरेशन होता है ये बहुत ज्यादा एक्सेप्शनली स्टेबल होता है।
नेक्स्ट अगर हम आगे बढ़ना चाहें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ आयंस, तो अगर आपने एटम्स के लिए कैलकुलेट कर लिया तो आयंस के लिए कैलकुलेट करना कुछ खास डिफिकल्ट नहीं है। एक इलेक्ट्रॉन आप दोगे तो नेगेटिव चार्ज आएगा, एक और इलेक्ट्रॉन दोगे तो माइनस टू, इस तरीके से एनायन बन जाएगा, ठीक है। तो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हो जाएंगे, ए माइनस में जेड प्लस वन के बराबर, ए टू माइनस में क्या हो जाएंगे, जेड प्लस टू के बराबर, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या हो जाएंगे, सेवन प्लस थ्री टेन, इस तरीके से। जैसे अगर हम एजाइड आयन को देखें एन थ्री माइनस को, तो वहां पे टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हो जाएंगे, टेन। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा, one S two, two S two, two P six, correct. तो ये हम समझ गए। कैटायन के केस में क्या हो जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन आप निकाल रहे हो, एक पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, एक और इलेक्ट्रॉन निकाल रहे हो, एक और पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, ठीक है। तो एक्स इलेक्ट्रॉन्स निकालोगे तो एक्स पॉजिटिव चार्ज आएगा। तो total number of electrons M X plus के लिए क्या होगा, जेड माइनस एक्स, ठीक है। जेड आपको पता है एटॉमिक नंबर होता है, ठीक है। तो ये सब कुछ कुछ चीजें डिफर करती हैं कि अगर एलिमेंट आपका डी ब्लॉक या एफ ब्लॉक का है तो जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो सबसे पहले तो आप एम का लिखोगे, उसके बाद एक्स इलेक्ट्रॉन्स हटाओगे एन एस से, फिर आप एन माइनस वन डी से भी हटाओगे क्योंकि डी ऑर्बिटल है, और फिर एफ ऑर्बिटल से हटाओगे। जैसे अगर आप आयरन का एग्जांपल देखते हो, यहाँ पे, यहाँ पे क्या है, इस तरीके से three D six four S two और यहाँ आर्गन का शेल क्या होगा, three D six four S zero F E two plus के लिए, और यहाँ three D five four S zero, इस तरीके से आप इलेक्ट्रॉन्स हटा रहे हो, ठीक है। तो आ, एक और बात मैग्नेटिज्म के बारे में अगर हम देख लें, हुंड्स रूल को फॉलो करते हुए हमें पता है कि कभी भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स जब कभी भी होंगे, ठीक है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स को हम कंसिडर करते हैं और अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स के लिए हम कैलकुलेट करते हैं spin only magnetic moment. Spin only magnetic moment क्या होता है, म्यू एस, ठीक है, और इसका फॉर्मूला क्या होता है, root under N, root under N into N plus two Bohr magneton, ठीक है। अब एन क्या है, एन आपके नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं किसी भी स्पीशीज में। तो आ, अब हम बताएंगे कि पैरामैग्नेटिक क्या होता है और डायमैग्नेटिक क्या होता है। तो देखिए, पैरामैग्नेटिक वो सब्सटेंस होते हैं जिनमें एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स आपको मिल जाए, उसे पैरामैग्नेटिक कहेंगे, ठीक है। और paramagnetic substances generally colour show करते हैं। डायमैग्नेटिक सब्सटेंस होता है जिसमें कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते हैं, सारे इलेक्ट्रॉन्स पेयर्ड होते हैं, मैग्नेटिक फील्ड से रिपेल होता है और जनरली कलरलेस होते हैं। एग्जाम्पल अगर हम देख लें मैग्नेटिक बिहेवियर, यहाँ पे एमएन जैसे मैंगनीज है तो आप एमएन को देख रहे हो और एमएन प्लस टू देख रहे हो। एमएन प्लस टू क्या है, यहाँ पे पांच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स है, तो आप डायरेक्टली फॉर्मूला में पुट करोगे, spin only magnetic moment calculate करना है आपको, five into five plus two Bohr magneton, root under thirty five, और इसका जो वैल्यू आता है फाइव पॉइंट नाइन टू के आसपास आता है। तो इस तरीके से आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आयंस के लिए और उसका मैग्नेटिक प्रॉपर्टी भी देख सकते हो, ठीक है। फाइनली एक क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं हम यहाँ पे। uh, यहाँ क्या दिया हुआ है कि आयरन का जो ग्राउंड स्टेट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, एफई का ग्राउंड स्टेट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखिए अभी हमने देखा था example A R three D six four S, sorry four S two है, अब क्या पूछा है? Electronic configuration of ferric ion. अच्छा, एक चीज आपको याद रखना है, इक इज ग्रेटर देन अस, दो टाइप के वैलेंसीज होते हैं। तो फेरिक जो है, आयरन के दो ही वैलेंसीज हम जानते हैं, प्लस थ्री और प्लस टू। तो एक जो है वो बड़ा वाला वैलेंसी होता है, दैट इज प्लस थ्री, और अस जो है वो छोटा वाला होता है, दैट इज प्लस टू। ठीक है, तो आपसे पूछा है किसका, फेरिक का, यानी एफ ई थ्री प्लस का। एफ ई थ्री प्लस के लिए आप क्या करोगे, एफ ई थ्री प्लस के लिए आप पहले तो एस ऑर्बिटल से दोनों इलेक्ट्रॉन्स को निकालोगे, उसके बाद एक इलेक्ट्रॉन आप थ्री डी से निकालोगे। Therefore it will be A R three D five four S zero. है कोई ऑप्शन यहाँ पे? एग्जैक्टली बी जो है ये आपका करेक्ट ऑप्शन है। बहुत ही आसान क्वेश्चन GATE में आया हुआ है। आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि फोर एस ऑर्बिटल के लिए, four S orbital hydrogen atom के लिए मैग्नेटिक Quantum Number एम एल का वैल्यू क्या होगा। अगेन बहुत ही आसान क्वेश्चन। अगर आप फोर एस लिखोगे तो आप सब कुछ लिखो इसके बारे में कि n is equal to four है, फिर एस ऑर्बिटल है तो l is equal to zero है, l is equal to zero है तो एम एल का वैल्यू भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। एज सिंपल एज दैट। तो आप डायरेक्टली लिख दोगे कि यहाँ पे option D is correct, answer is zero. So I hope जो भी कॉन्सेप्ट्स हमने डिस्कस किए क्वांटम नंबर्स और यहाँ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस के बारे में, ठीक है, तो वो आप अच्छे से समझ गए और मैं आशा करता हूँ कि आप प्रैक्टिस भी करेंगे, ठीक है, इन, अ, पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट्स को क्वेश्चंस के द्वारा। एंड, uh, आप ज़रूर हमारे साथ जुड़ सकते हैं हमारे कोर्स में जो कि ऑलरेडी अनाउंस हो चुका है, एंड वहाँ पे हम लोग डिटेल में कवर कर रहे होंगे चीज़ों को क्रैश कोर्स में, ठीक है। हर एक पॉइंट को कवर करेंगे, इंपॉर्टेंट टॉपिक जो भी GATE, uh, से रिलेवेंट है उस सबको हम कवर करते रहेंगे वहाँ पे। तो आई होप आपको मज़ा आ रहा होगा इन वीडियोस को देखते हुए। ज़रूर अपना फीडबैक बताएं कमेंट सेक्शन में, एंड और बहुत अच्छे से अपना प्रिपरेशन करते रहें GATE के लिए। हम फिर से मिलेंगे यूट्यूब पे कुछ प्रैक्टिस सेशन के साथ। कॉन्सेप्चुअल, अ, जो चीज़ें थी यहाँ पे हमने देखा, बाकी हम अपने कोर्स में कवर कर रहे होंगे। एंड आई होप आप, अ, आपको अच्छा लगा हमारा content, and, uh, thank you for watching. Uh, see you in the next video. Till then, happy learning.
एक कदम मंजिल की तरफ बढ़ा तो सही, मंजिल खुद तुझे आवाज दे। जब लगने लगे तकदीर साथ नहीं दे रहा, तो समझ लेना मेहनत ही साथ दे। अगर आपका भी सपना है आईआईटी, तो जुड़िए eLearnam के स्मार्ट कोर्स के साथ, जो कि लॉन्च हो रहा है फर्स्ट ऑफ नवंबर से। Download the app from Play Store and use the code E L twenty to get the twenty percent discount. Subscribe now.